Hello everyone, hello, welcome to Advaya Institute. मेरा नाम दीपक कुमार हुआ और मैं आज आप लोगों के लिए बहुत ही प्यारा टॉपिक लेके आया हूँ। NTSE specialist टॉपिक है। Federalism पे हम लोग कुछ एमसीक्यू करेंगे और उसके आंसर देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं बहुत ही वेरी बिगनिंग से। सबसे पहले federalism पे पहला क्वेश्चन है कि क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या कहता है, ध्यान से देखिएगा नीचे सब कोई यहाँ पे क्वेश्चन पे। In the constitution of India the term federal mention in, किस आर्टिकल में लिखा हुआ है फेडरल, किस आर्टिकल में इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के किस आर्टिकल में फेडरल मेंशन है, जैसे आर्टिकल 356 में या आर्टिकल 245 में या आर्टिकल 254 में या नन ऑफ the above. ये आपसे क्वेश्चन मैंने पूछा है, ठीक है। तो इसका आंसर होगा none of the above. Why none of the above? Because federal जो वर्ड है, federal word, the word federal is not mention in Indian constitution. Indian constitution में एक बार भी फेडरल वर्ड यूज नहीं किया गया है। Even federalism is also not mention, ठीक है ना। तो आंसर क्या हो जाएगा फर्स्ट का, D, none of the above. ये ध्यान रखिएगा, जनरली लोग गलत कर देते हैं। और आपको कमेंट बॉक्स में ये बताना है कि आर्टिकल 356 क्या कहता है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 356 क्या कहता है, आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं सेकंड क्वेश्चन पे। What does the federation imply, what does the term federation imply. ये देखिए सारे क्वेश्चन NTSE के पॉइंट ऑफ व्यू से लिए गए हैं, क्लास टेंथ federalism civics का जो चैप्टर नंबर टू है उससे। तो क्वेश्चन नंबर टू क्या कहता है, what does the term federation imply. Federation का मतलब क्या होता है, that mean to say first option है fusion of power, separation of power, division of power and devolution of power. Four option है। First option, option A fusion of power, second option separation of power, third option division of power and D option devolution of power. तो मैंने इसको बार-बार आपको बताया भी है कि क्या होता है फेडरेशन का मतलब होता है डिवीजन ऑफ पावर, और डिवीजन किसके किसके बीच में, डिवीजन एग्जीक्यूटिव एंड लेजिस्लेटिव के बीच में डिवीजन होता है, not a separation. बच्चे गलती करते हैं, सेपरेशन ऑफ पावर कभी-कभी कर देते हैं। तो सेपरेशन क्या होता है, in order to present separation of power, मतलब सिंपली मायने में हम प्रिवेंट the मतलब कंसंट्रेशन ऑफ पावर। देखिए ध्यान से देखिएगा, सेपरेशन ऑफ पावर एक अलग चीज़ है और आपको यहाँ पे ऑप्शन क्या होगा इसका, division of power. Division of power का मतलब क्या हो गया कि एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेटिव में डिवीजन किया गया है, ना कि सेपरेशन किया गया है, ठीक है ना। और ये आपका सेपरेशन ऑफ पावर ये इसलिए है कि कोई भी सेपरेशन ऑफ पावर का मतलब होता है कि कहीं भी एक तरह का कंसंट्रेशन नहीं हो पावर का, ठीक है ना, एक ही जगह पे नहीं रह जाए power, that is a different thing. But आपका आंसर यहाँ पे क्या होगा, फेडरेशन का मतलब सिंपल मायने में आप जानिए डिवीजन ऑफ पावर। चलिए आगे बढ़ते हैं, ये देखते हैं option number, question number third, the best form of federalism suited for countries like India is. Best form क्या होगा इंडिया में? एक सेंट्रलाइज federalism होगा या बार्गेनिंग federalism होगा या कोऑपरेटिव federalism होगा या कॉन्फ्लिक्टिंग federalism होगा। फिर से क्वेश्चन सुनिए, the best form of federalism suited for countries like India is, तो इसका आंसर होगा कोऑपरेटिव federalism. तो सबसे पहले जानते हैं कोऑपरेटिव federalism से पहले सेंट्रलाइज federalism के बारे में हम जानते हैं कि क्या होता है। आंसर तो इसका होगा कोऑपरेटिव federalism, बट सबसे पहले समझते हैं कि सेंट्रलाइज federalism क्या होगा। इंडिया में जब इंडिया में 1950 से लेकर टिल 1967 तक सेंट्रलाइज federalism हुआ करता था। कैसे सेंट्रलाइज federalism होता हुआ करता था? कह सकते हैं कि एक काइंड ऑफ सेंट्रलाइज federalism होता था। क्यों? क्योंकि इंडिया में शुरू में पॉलिटिकल पार्टी, एक ही पॉलिटिकल पार्टी सेंटर में भी हुआ करती थी और स्टेट में भी वही पॉलिटिकल पार्टी हुआ करती थी। जनरली शुरुआत में जैसे कांग्रेस पार्टी सेंटर में भी थी और क्या हो गया स्टेट में भी आपका कांग्रेस ही पार्टी होती थी। तो वहाँ पे उस चीज़ को हम बोल सकते हैं कि वो उस समय तक सेंट्रलाइज federalism है, यानी वो कब तक था, टिल 1967 तक। वैसे इंडिया में क्या होता है कोऑपरेटिव federalism, बट मैं आपको बता रहा हूँ कि कैसे कैसे चीज़ें हों। अच्छा, बार्गेनिंग federalism का मतलब क्या हुआ? बार्गेनिंग federalism को सुनिएगा, मैं बोल रहा हूँ इसको। Bargaining federalism is that form of federalism, bargaining federalism is that form of federalism where state, जो state try to bargaining with centre, ध्यान से सुनिएगा, bargaining federalism is that form of federalism where state try to bargain with centre for getting more resources for them in return for the state promoting, uh, providing support to the centre. कहने का मतलब बार्गेन करने लगते हैं स्टेट, जब क्या होता है बार्गेन करने लगते हैं सेंटर से कि भाई मैं क्या बार्गेन करने लगते हैं कि उनको और ज़्यादा रिसोर्सेज मिले, और रिसोर्सेज मिले कि और उसके बदले में वो सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे सेंटर को। जैसे कि मैं बता दूं कि बहुत सारे सेंटर, स्टेट, जैसे नीतीश कुमार ने स्पेशल स्टेटस के लिए काफ़ी सारा सेंटर, सेंटर से बार्गेनिंग करने लगे थे कि मैं आपको तभी मतलब सपोर्ट दूंगा कि आप जब मुझे आ, हमारे बिहार को क्या दोगे, आ, एक स्पेशल स्टेटस दोगे। तो वो कि उस तरह के चीज़ों को क्या बोलेंगे, बार्गेनिंग federalism, ठीक है ना, बार्गेनिंग federalism. और इस, इस उसके बाद मैं आपको बता दूं कि नवीन पटनायक जो उड़ीसा के सीएम थे, चीफ मिनिस्टर, वो भी special स्टेटस के लिए मांगे। उसके बाद आपको आंध्र प्रदेश में भी special स्टेटस का मांग चला कि भाई मेरा हैदराबाद अलग हो गया, ये सब अलग हो गया, तो हमें भी special स्टेटस दिया जाए, ठीक है ना। तो ये इंडिया में ड्यूरिंग 1990 में ये था, आ, ये बोल सकते हैं कि बार्गेनिंग वाला federalism हो गया, ठीक है ना। इसमें जनरली जब कोalition गवर्नमेंट होता है तो रीजनल, रीजनल पार्टी क्या करती है, बार्गेन करती है विद the centre अपने चीज़ों के लिए। तो और कोऑपरेटिव federalism क्या होता है, what is cooperative federalism? जब centre and state are come together and try to cooperate with each other for betterment of country, betterment of country के लिए ये लोग काम करते हैं, ठीक है ना। तो ये यही आंसर होगा, थर्ड का आंसर सी होगा। और कॉन्फ्लिक्टिंग federalism मैं बोलूँ तो कॉन्फ्लिक्टिंग federalism जैसे बोल सकता हूँ कि नाइन, नाइनटीन सेवेंटी और एटीज़ में uh, इस तरह के कॉन्फ्लिक्टिंग federalism देखा जाता था कि कोई भी दोनों एक दूसरे के देखना नहीं चाहती थी, वो सब चीज़ों को कॉन्फ्लिक्टिंग federalism बोलते हैं। दोनों में लड़ाई होते रहता था जैसे स्टेट और सेंटर में, तो वो कॉन्फ्लिक्टिंग federalism बोला जा सकता है। तो इंडिया में वैसे कौन सा federalism है, कोऑपरेटिव federalism. चलिए अब आते हैं Indian federation closely resemble to, Indian federalism किसके से रिसेंबल है, तो जानिए ऑस्ट्रेलिया या नाइजीरिया या कनाडा या USA, USA Canada Australia and Nigeria. तो इसका आंसर होगा बी, कनाडा। क्यों, क्यों कनाडा? ऑस्ट्रेलिया में स्टेट ज़्यादा पावरफुल है, नाइजीरिया में भी उसी तरह से, और यूएसए में तो जैसे इंडिया में सेंटर ज़्यादा पावरफुल है तो वहाँ पे यूएसए में भी स्टेट ही पावरफुल है, यानी सीधा सीधा कनाडा में क्या है, सेंटर पावरफुल है, यानी कनाडा से रिसेंबल करता है इंडिया का फेडरेशन, इंडियन फेडरेशन। अब चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं। Question number fifth, what subject does union list include? Indian union list, union list आप जानते हो कि यानी सेंटर वाला, subject of national importance, national importance वाला होगा या इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस वाला होगा या सब्जेक्ट ऑफ लोकल लेवल या सब्जेक्ट ऑफ स्टेट लेवल। ये तो बहुत ही बच्चों वाला क्वेश्चन है और इसका आंसर क्या हो जाएगा, फाइव का ए, यानी सब्जेक्ट ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस यही आएगा यूनियन लिस्ट में। चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स। चलिए कंकरेंट लिस्ट, कंकरेंट लिस्ट आप जानते होंगे जिसमें दोनों काम करते हैं। Concurrent list include subject of common interest, whose common interest has been mention here. किसमें किसमें होगा कंकरेंट लिस्ट, यूनियन गवर्नमेंट में कि स्टेट गवर्नमेंट में कि लोकल गवर्नमेंट में कि बोथ ए एंड बी। तो ये तो बच्चों वाला है, क्या हो जाएगा option D, both A and B. चलिए आगे बढ़ते हैं, which of the following countries is an example of coming together federation. तो कमिंग टुगेदर फेडरेशन किस कंट्री में है, यूएसए में कि इंडिया में कि स्पेन में और कि बेल्जियम में? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर होगा यूएसए में। यूएसए में क्या है, कमिंग टुगेदर फेडरेशन। आपको मैंने बताया भी था, आप चाहें तो आ, प्लेलिस्ट में जाके फेडरेशन का देख भी सकते हैं हमारा वीडियो। मैंने बताया था कमिंग टुगेदर, वहाँ पे फेडरेशन सब लोग आए और मिलके यूएसए बनाए हैं, ठीक है ना, सारे स्टेट आपस में मिलके बनाया है। पहले थर्टीन स्टेट हुआ करते थे वहाँ पे और उसके बाद धीरे धीरे आज के डेट में फिफ्टी स्टेट हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which of the following are benefits of federation. ध्यान से देखिएगा ये question, which of the following are benefits of federation. It is more closer people and more adaptive in nature. दूसरा, it is more democratic in nature and facilitation people participation. It keeps check on concentration of power. तो इन तीनों में से कौन सही है बेनिफिट्स है? तो पहला ऑप्शन है one and two, B option है one and three, two and three, all of the above. तो इसका आंसर होगा ऑल ऑफ the above. क्यों? ये देखिए फेडरेशन में क्या होता है, मोर क्लोजर पीपल क्या होते हैं, मोर क्लोजर टू पीपल, और ये एडेप्टिव है, एडेप्टिव है। और आप जानते हैं कि पहले तो it is more closer to people, people से ज़्यादा क्लोजर होता है। हर एक लिस्ट, हर एक जगह पे फेडरेशन, फेडरलिज्म में एक यूनियन वाले हैं, एक लो, लोकल है, एक स्टेट है, तो एक तरह से काम करती है। उसके बाद क्या है, यानी सेंट्रलाइज नहीं है, यहाँ पे सब लेवल पे गवर्नमेंट अपना काम करती है। इट इज़ मोर डेमोक्रेटिक, और जाहिर सी बात है कि ये डेमोक्रेटिक है और जो कि पीपल के लिए अच्छा है, पीपल का पार्टिसिपेशन ज़्यादा होता है और ये हमेशा चेक करते रहती है कंसंट्रेशन ऑफ पावर पे, तो ये भी सही है। तो इसीलिए इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, एट का डी। चलिए नेक्स्ट है लास्ट क्वेश्चन आज का, ठीक है, ninth number, which of the following are essential features of federalism. Essential features क्या है फेडरलिज्म के? तो पहला है equal division of power between two government, या इंडिपेंडेंट जुडिशरी सेकंड है, और थर्ड है autonomy in own sphere of functioning of the respective governments. Option A one and two, option B one and three, option three two and three, option D all of the above. देखिए पहला ऑप्शन है equal division of power between two governments. क्या इक्वल डिवीजन है पावर दोनों गवर्नमेंट का? नहीं, ऐसा तो कहीं नहीं लिखा हुआ है इसेंशियल फीचर्स में फेडरलिज्म का। यानी ये लिख कहा गया है कि दो गवर्नमेंट के बीच में डिवीजन होगा पावर का, बट इक्वल डिवीजन ऐसा नहीं है। यहाँ पे वर्ड इक्वल लिखा हुआ है, तो ऑप्शन ए तो गलत हो जाएगा, ठीक है ना। ऑप्शन फर्स्ट वाला गलत हो जाएगा, फर्स्ट वाला ये जो है ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। इंडिपेंडेंट जुडिशरी, हाँ इंडिपेंडेंट जुडिशरी होगा, क्यों? क्योंकि स्टेट और जब सेंटर आपस में कॉन्फ्लिक्ट होंगे तो जुडिशरी क्या होनी चाहिए, किसी के अंडर नहीं होनी चाहिए, वो इंडिपेंडेंट होनी चाहिए। और थर्ड पॉइंट क्या है, autonomy in own sphere of functioning. हाँ ये भी सही है, क्यों? जिस भी रेस्पेक्टिव गवर्नमेंट का, जैसे अगर स्टेट गवर्नमेंट है तो अपने एरिया में काम करेगा, अपने एरिया में उसका फंक्शनिंग करना है और वो अपना ऑटोनॉमी होगा, सेंटर अपने ऑटोनॉमी होगा। तो ये चीज़ें बहुत अच्छा चीज़ है, तो इसके लिए ऑप्शन क्या हो जाएगा, टू एंड थर्ड, यानी ऑप्शन सी के साथ जाएंगे। तो ये था आज का क्वेश्चंस। और मैं आप लोगों को एक बता रहा हूँ कि एक तरह का क्लासेस स्टार्ट होने वाला है NTSE के स्पेशलिस्ट। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, लाइक और सब्सक्राइब कीजिए कि और तब तक के लिए thank you, thank you.